हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे SLGY vs SLGR Dream11 stats plus info, यानी कि SLC Greys versus SLC Greens के मैच की बात करेंगे। srilanka invitational t20 league 2021 का जो आज फर्स्ट मैच खेला जाता दिखने वाला है, उस मैच के बारे में। दरअसल ये जो मैचेस हैं आज, आज आपको इस टूर्नामेंट के दो मिलेंगे मैच। ये होने कल वाले थे, लेकिन एक दिन पोस्टपोन कर दिया गया टूर्नामेंट को, क्योंकि यहाँ पर कल बहुत बारिश हो रही थी। लेकिन आज मैच होना चाहिए। फुल स्टैट्स देखेंगे, हर एक प्लेयर के बारे में आपको पता लग जाएगा। कुछ बड़े-बड़े इंजरीज भी हैं जो हमारे फेवर में जा सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो लोग टेलीग्राम पे नहीं जुड़े, इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आप सबसे आसानी से जुड़ना चाहें अगर तो टॉप का कमेंट देख लें, यानी सबसे ऊपर का कमेंट देख लें, वहां से आप भी वीडियो में कमेंट सेक्शन में जाओगे जुड़ सकते हो, क्योंकि वहाँ टॉप कमेंट में ही मैंने लिंक डाला हुआ है। एक तरीका जो आपको और मिलेगा वो मिलेगा चैनल का अबाउट सेक्शन। मान लेते हैं अब आप अभी वीडियो देख रहे हैं ये, तो आप वीडियो सेक्शन पे, जब आप वीडियो से अबाउट सेक्शन पे आएंगे तो लास्ट में आपको सभी हमारे सोशल मीडिया का लिंक मिल जाएगा। आप ट्विटर पे जुड़ सकते हैं, फेसबुक पे जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, जहां आप जुड़ना चाहें जुड़ सकते हैं। यदि आपसे कभी कोई पैसे मांगे तो आपने बिल्कुल नहीं देने, because ऐसे हमारे नाम पे बहुत लोग कर रहे हैं, तो मेरे को हर वीडियो में एक बार बताना ज़रूरी लगता है। दोस्तों वेन्यू की बात करें तो पालेकल क्रिकेट स्टेडियम में मैच होने वाले हैं कैंडी शहर के ग्राउंड में, श्रीलंका में। लेकिन यहाँ पे आपको बता दूं कि न्यूट्रल ही वेन्यू रहता है। रन्स जो है आपको देखने को मिल जाते हैं ठीक ठाक 150 160 जो एक एवरेज टी ट्वेंटी स्कोर है। वैसे आपको यहाँ पे स्पिन होती हुई मिलती है विकेट, तो कहीं ना कहीं आप एक बैलेंस्ड विकेट मान के चलो, सबके लिए कुछ ना कुछ इस विकेट में रहता है। तो बड़ी न्यूज़ आ रही है भनुका राजापक्सा, जो वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर है श्रीलंका से भी, अभी रिसेंटली आपने देखा था अच्छा खेले थे इंडिया के सामने, वो 50-50 है उनका खेलना because finger injury है उनको, तो ये डाउटफुल रहेंगे खेलने के लिए। 50-50 आप समझिए, कल तो लगभग कंफर्म था नहीं खेलेंगे, बाय चांस आज रिकवर हो गए हो तो आज खेल सकते हैं। फिटनेस टेस्ट की बात करें तो कुछ लोग, सबका प्लेयर्स का फिटनेस टेस्ट हुआ था इस टूर्नामेंट से पहले, जिसमें लसुल, लसित एम्बुलदेनिया, अशान रणिका, लाहिरू गमागे, संदुन विकरौड़ी, कौशल धनुष्का, जिया विक्रमा, जिहान डैनियल, संगीत कुरोए, ये सब फिटनेस टेस्ट फेल हो गए हैं, तो ये नहीं खेलेंगे। आपको ये काफ़ी प्लेयर्स दिखेंगे जब आप टीम बनाओगे तो आपने इनमें से किसी को नहीं लेना। सिमिलरली रात के भी प्लेयर्स इसमें हैं जो शाम को मैच है इनफैक्ट, तो उनमें भी आपने इन प्लेयर्स को नहीं लेना। सचिंदु हैं, यहाँ पे मोहम्मद सिराज है, इन सब प्लेयर्स को आप इग्नोर करेंगे। इसके अलावा जो बड़ी न्यूज़ आ रही है, चरित असलंका जिनका सिलेक्शन 90% के करीब है, धनंजय डिसिल्वा और चमिका करुणारत्ने जो आपको शाम को मिलेंगे, ये सभी प्लेयर इस मैच में मोस्ट लाइकली नहीं खेलेंगे। बाय चांस कुछ चेंज होता है तो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया जाएगा, जैसे ही लाइनअप आती है हर चीज़ आपको फर्स्ट टू फर्स्ट बेस पे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब देखते हैं प्रोबेबल 11 और ये क्या क्रम होने वाला है, ये बात करते हैं। SLGR की जो प्रोबेबल 11 है उसमें आपको लहिरू उदारा ओपनिंग करते दिखेंगे पथुम निसंका के साथ मोस्ट लाइकली, लेकिन टीम पास एक आदि और ऑप्शन है उस केस में फिर उनको ओपनिंग करवा सकते हैं और पथुम निसंका को नंबर 3 पे रख सकते हैं। फिर महेला उदवाटे हैं, यहाँ पे आपको बता दूं महेला उदावटे काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, 35 ईयर्स प्लस हैं, तो आप समझ सकते हो कितना डोमेस्टिक क्रिकेट खेले होंगे। कमिंदु मेंडिस अंडर 19 कैप्टन रह चुके हैं, अंडर 19 वर्ल्ड कप में कैप्टन थे श्रीलंका के। प्लेयर बहुत अच्छे हैं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन हैं जो स्क्वायर ऑफ द विकेट बहुत अच्छा खेलते हैं और राइट आर्म ऑफ स्पिन भी करते हैं और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स भी डालते हैं। वैसे ज़्यादा लेफ्ट आर्म डालते हैं बट इनके पास जो दूसरी खूबी है ये राइट आर्म ऑफ स्पिन भी कर सकते हैं। शमू अशान है, अशान प्रियंजन है, ईशान जयरत्ने है, वेरी गुड ऑलराउंडर, बहुत अच्छी फॉर्म में भी है। ईशान जयरत्ने का सिलेक्शन है 11%, इनका आपको खासा ध्यान रखना है, आपकी ग्रैंड लीग के बहुत अच्छे सी के भी दावेदार है, यानी कैप्टन सी के भी। रमेश मेंडिस है, लक्षण संदाकन है, दोनों स्पिन करते हैं। विश्वा फर्नांडो है और लहिरू कुमारो दोनों फास्ट करते हैं। चाइना मैन हमेशा एक लेफ्ट आर्म स्पिनर होता है, तो ये left arm spin wrist spin करके देंगे आपको, जबकि राइट आर्म ऑफ स्पिन करते हैं रमेश मेंडिस। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट देख रहे हो आप इस वीडियो का, हर एक प्लेयर का मैंने आपको फुल स्टैट्स बता दिया। मैं बाकियों की तरह एक एक प्लेयर का नहीं, मैं आपको कंपैरेटिव एनालिसिस देता हूँ ताकि आप समझ पाओ। और आधे लोग तो क्या है छः सात प्लेयर का देंगे और फिर निकल लेंगे जो जो की प्लेयर है। मैंने आपको हर एक प्लेयर का बताया क्योंकि यहाँ पे कौन मेन प्लेयर बन जाए कहना मुश्किल है, बिकॉज हो सकता है टीम अपने यंग प्लेयर्स को ही मौका दे, बिकॉज ये जो टूर्नामेंट है ये डिसाइड करेगा श्रीलंका का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का स्क्वाड। यहाँ पे हर प्लेयर आपको इंपॉर्टेंट खेलता दिखेगा और यहीं से आपको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का स्क्वाड दिखने वाला है श्रीलंका का। तो ये टूर्नामेंट बहुत इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट है श्रीलंका के क्रिकेट के लिए, इसीलिए वो बहुत आसानी से कल दोनों मैच अबेंडन कर सकते थे, लेकिन उन्होंने देखना है कौन अच्छा खेल रहा है। तो हर प्लेयर को पता है भैया कि ये ग्राउंड है हमारी परफॉर्मेंस का आगे जाने के लिए, तो सब लोग हंग्री होंगे यहाँ पे परफॉर्मेंस के लिए। लहिरू उदारा की बात करें, चौंतीस मैच में छः सौ अठहत्तर रन है, बाईस की एवरेज से चार हाफ सेंचुरी, लेकिन इनसे बेहतर रिकॉर्ड है यहाँ पे के आर चीगे का, पंद्रह मैच में तीन सौ थ्री सेवेंटी टू रन, ठीक है, थर्टी वन की एवरेज से हाफ सेंचुरीज इनकी लहीरू उदारा जैसी है, जबकि मैचेस इन्होंने आधे भी नहीं खेले उनके। फिर यहाँ पे फर्नांडो का रिकॉर्ड आप देखोगे फर्स्ट क्लास में अच्छा है, फोर्टी की एवरेज है, लेकिन टी ट्वेंटी में खराब है। तो यहाँ पे अब हम आते हैं बल्लेबाजों पे। शमू शान गुड प्लेयर, उनतीस मैच से टू नाइन्टी सिक्स रन है, लेकिन ये कुछ बॉलिंग भी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने गलत लिख दिया है, हाफ सेंचुरी जीरो इस टू जीरो है, ध्यान रखना। वैसे प्लेयर ये ठीक है, काम कर लेते हैं, मैंने इनको लॉन्गर फॉर्मेट्स में रन करते देखा है कई बार। श्रीलंका प्रोविंशियल टूर्नामेंट ओडीडी मैंने आज से तीन साल पहले कवर किया था, one of my most earlier series जो मैंने कवर करी थी, उसमें भी इन्होंने परफॉर्मेंस दिया था। तो यहाँ पे कमिंदु मेंडिस है, मुझे बहुत पसंद है, छब्बीस मैच में चार सौ चालीस रन, चौबीस का एवरेज, एक ही हाफ सेंचुरी है, सात विकेट है, बट ये प्लेयर मल्टी टैलेंटेड है, ये बहुत कुछ कर सकता है। लेफ्ट हैंड बैट्समैन के साथ दोनों हाथों से गेंदबाजी, बहुत अमेजिंग प्लेयर है, आप मस्ट ट्राई करना है इनको अपनी टीम में, इनफैक्ट रखना ही है, ग्रैंड लीग में कैप्टन भी कर सकते हो। पी निसन का वेरी टैलेंटेड प्लेयर, बल्लेबाजी के तौर पर आप देखोगे तो काफ़ी हाई परफॉर्मेंस दिया था इन्होंने डोमेस्टिक में, आगे इंटरनेशनल लेवल पर भी गए, लेकिन वहाँ परफॉर्मेंस उतना तब्दीली नहीं करी। टेस्ट में ज़रूर एक बड़ा नॉक आया है, लेकिन अभी तक निसंका अपनी पोटेंशियल नहीं दिखा पाए। यहाँ पे इनके पास मौका है अपनी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जगह पक्की करने का और ये मोटिवेटेड होंगे कुछ करने को।
महिला उदा बटे हैं 117 मैच है 2500 रन है 25 की एवरेज है, एक सेंचुरी 15 हाफ सेंचुरी, बॉलिंग बहुत ही कम करते हैं, एकदम रेयर, मैं एक्सपेक्ट नहीं करता ज़्यादा करें, बट ये डोमेस्टिक मैच है तो कहीं पे भी कोई भी आपको बॉलिंग करता दिख सकता है। ईशान जयरत्ने, यार ये बंदा हर टूर पे गया, अभी इंग्लैंड के टूर पे भी गया, इंग्लैंड में घूमी घूमी करके आया, लंदन वगैरह में, लेकिन इसको मौका नहीं मिला खेलने का। अभी आपने देखा होगा इंडिया का जो टूर हुआ श्रीलंका में, उसमें भी टीम में थे, लेकिन वही बात, खेलने का मौका नहीं मिला। यहाँ पे 51 मैचेस में 32 बार ही बल्लेबाजी मिली है, बिकॉज ये कैसे प्लेयर हैं आपको मिलेंगे, ये 6 से 7 डाउन पे हिटिंग करते हैं, लास्ट में आते हैं और साथ में ना ये आपको ओवर करके देते हैं। बॉलिंग ऑलराउंडर है, जेन्युइन बॉलर हैं, ठीक है। आपको ये अंदाज़ा लगेगा स्टैट से जब आप देखोगे 51 मैच में 68 विकेट्स हैं, 478 रन है, 22 की एवरेज है। छक्के इन्होंने आई थिंक 35 लगाए हैं और चौके 28, इससे आपको पता लगता है छक्के लगाने वाले प्लेयर हैं, तो ये सिक्स हिटर हैं। रमेश मेंडिस है, 39 मैच है, 585 रन, 26 की एवरेज है, दो हाफ सेंचुरी है इसमें और 31 विकेट्स हैं। आप कह सकते हो कि अच्छे ऑलराउंडर है, स्पिन बॉलिंग करते हैं, लॉन्गर फॉर्मेट के ज़्यादा प्लेयर हैं। अशांत प्रियंजन 97 मैच में 1600 से भी अधिक रन है, 22 की एवरेज, प्लेयर बहुत टैलेंटेड है, 43 विकेट्स भी है, रिसेंटली बहुत अच्छी बॉलिंग भी कर रहे हैं, इनफैक्ट कैप्टन है इस टीम के। अशांत प्रियंजन आपकी टीम में होने चाहिए। एक्शन है इनका कोई खास मुझे स्टैट्स लग नहीं रहा तो मैं इनको अवॉइड ही करूंगा। विश्व फर्नांडो है, 14 मैच में 12 विकेट, अच्छे लेफ्ट आर्म पेसर हैं, श्रीलंका के लिए भी खेल चुके हैं। Lakshan Sandakan spin bowler, chinaman 57 match में 58 विकेट्स, लहीरू कुमारा 20 मैच में 24। आपको याद होगा अबू धाबी टी टेन वगैरह में भी ये खेले थे, अच्छे बॉलर हैं, डेथ बॉलर आप कह सकते हो। नुवान तुषारा, इनका भी डोमेस्टिक रिकॉर्ड बेहद अच्छा है, 35 मैच में 50 विकेट, जो कि बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, ठीक है। फिर आते हैं लहीरू गमागे, इनको विड्रॉ कर लिया गया स्क्वाड से जैसे बताया, और यहाँ पे एम्बुल देनिया, इन्होंने क्या नहीं किया, अपना फिटनेस टेस्ट ही पास नहीं किया। तो ये हो गई कौन सी टीम की बात, फुल स्टैट्स इन्फो के साथ with in five to six minutes में SLGR team की बात हो गई। हम बात करते हैं SLGY की प्रोबेबल 11। लसित क्रॉस पुले, इनके तो नाम में ही पुल है, पुल से ही अंदाज़ा लगा लो बैट्समैन होंगे। वैसे तो राइट हैंड बैट्समैन है, थोड़ी बहुत ऑफ स्पिन भी कर लेते हैं। Minod Bhanuka left hand batsman plus wicket keeper है। फिर आपको कमल मिश्रा मिलेंगे, जो ओडीडी लीग हुआ ना रिसेंट में श्रीलंका का, उसमें बहुत टीम्स खेलती है। जैसे हमारे इंडिया का होता है ना विजय हजारे ट्रॉफी, कितनी 29-30 टीम्स खेलती हैं, वैसे ही इसके टूर्नामेंट में भी बहुत खेलती हैं। वहाँ ये टॉप 2 स्कोरर्स में आए थे नंबर 2 पे। कमिल मिश्रा के बाद दसुन शनाका श्रीलंका के शॉर्ट फॉर्मेट में रिसेंटली अभी कैप्टन थे इंडिया के आगे, 2-1 से सीरीज भी जीती इन्होंने। मिलिंदा सिरिवर्धना है, left hand batsman, left arm orthodox, अच्छे प्लेयर हैं, विकेट आसानी से नहीं देते, डोमेस्टिकली एवरेज कम है, बट जितना मुझे याद है ये अच्छे प्लेयर हैं और तेज़ खेलते हैं, थोड़ा नीचे आते हैं बट तेज़ खेलते हैं। चतुरंगा डिसिल्वा मेन बॉलर हैं जो कि आपको बल्लेबाजी भी देंगे, वैसे इनका जो मेन काम है बॉलिंग से है। Pulina Tharanga right hand batsman plus leg spin, अच्छे प्लेयर हैं। Lahiru Madushanka right hand batsman, right arm medium pace, ये कल के मैच में नहीं खेलने वाले थे, इस मैच के लिए अवेलेबल है या नहीं ये थोड़ा देखना रहेगा। अब यहाँ पे बात करें हम Udith Madushan right arm fast bowler, Nuwan Pradeep right arm fast bowler and Ashan Daniel right arm off spinner. इनके पास एच लियानगे भी हैं, अगर टीम चाहे इनको भी मौका दे सकती है।
स्टैटिस्टिकली अगर आप देखोगे बैट्समैन में बहुत कम गैप आपको देखने को मिलेगा, सबकी लगभग सेम एवरेज है। कोई प्लेयर अगर स्टैंड आउट करता है वो तो है भानुका, ये प्लेयर बहुत अच्छे हैं बट वही बात है इंजरी कंसर्न है। चरित असलंका अगेन ये मैच मिस करेंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर है बट मैच मिस करेंगे, वैसे टीम के लिए मेन प्लेयर होने वाले थे। अब यहाँ पे देखोगे मिनोद भानुका हैं 21 की एवरेज, के मिश्रा 25 की एवरेज, बट के मिश्रा का जो दूसरे फॉर्मेट्स में रिकॉर्ड है वो ज़्यादा अच्छा रहा है। फॉर द टाइमिंग यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगा भानुका पे ही गौर करें। मिनोद भानुका की बात हो रही है, कंफ्यूज ना होना, इनका नाम भी भानुका राजापाक्सा है, कंफ्यूज ना होना, ठीक है। अब इसके बाद मिलिंदा सिरिवर्धने 112 मैच देखोगे आप तो सबसे ज़्यादा मैच इन्होंने ही खेले हैं। This is why he is important player. 1600 run है, एवरेज लगभग 20, 6 हाफ सेंचुरीज, 49 विकेट्स, बट दूसरे फॉर्मेट्स में भी देखा गया है ये विकेट आसानी से नहीं देते। इनफैक्ट मुझे इनकी एक इंटरनेशनल इनिंग्स ज़्यादा श्रीलंका से खेल चुके हैं, वहाँ पर इन्होंने काफ़ी अच्छा खेला था। फोर्टी टू फोर्टी वन रन की ही इनिंग थी, मतलब ज़्यादा नहीं, बट एक जहाँ पर सभी प्लेयर्स स्ट्रगल कर रहे थे अच्छा स्कोर किया था इन्होंने। एल क्रॉसपुल 21 मैच में 410 रन है, दो की दो हाफ सेंचुरीज है, 5 विकेट्स। लियानगे के स्कोर अच्छे हैं। एस्क्रोए आई थिंक ये तो बाहर ही हो गए हैं, वैसे इन पे स्टैट्स आपको देखने रहे तो देख लेना, बट ये इस टूर्नामेंट में नहीं खेलने वाले। एन फर्नांडो 11 मैच में 256 रन है, 28 की एवरेज से। दसुन शनाका 2200 रन है, 27 की एवरेज है, 3 centuries, 9 half centuries, 30 wickets, very important player इनकी टीम के लिए। चतुरंगा डी सिल्वा है तिरानवे मैचेस में, 93 मैचेस में 1998 रन, 14 की एवरेज से। बॉलिंग ऑलराउंडर है, बॉलिंग ज़्यादा करते हैं, 77 विकेट्स भी इनके पास हैं। पी थिरंगा डिसेंट ऑलराउंडर, 21 की एवरेज भी है और 37 विकेट्स भी इनके पास हैं। धनुष्का को विड्रॉ कर लिया गया है स्क्वाड से, ये नहीं अवेलेबल। नुवान प्रदीप 55 मैच में 55 विकेटें, फास्ट बॉलर हैं अच्छे। मधुशंका 53 मैच में 46 विकेटें। पथिराना यहाँ पे अंडर 19 के पेस बॉलर हैं, 5 मैच में 4 विकेट लिए थे अंडर 19 वर्ल्ड कप में। सी गुनासेकरा 12 मैच में 19 विकेटें, अच्छा स्टैट्स है देखोगे तो बाकियों के मुकाबले में। यू मधुशान 10 मैच में 15, इनका भी अच्छा स्टैट है। अशान डैनियल 6 मैच में 9 विकेटें। अगर आप रिसेंट फॉर्म देखना चाहोगे, मैंने कुछ डोमेस्टिक प्लेयर्स का रिसेंट फॉर्म देख यहाँ पे आपके लिए रखा है। दरअसल अभी हाल ही में अप्रैल के टाइम पे एक ओडीटी टूर्नामेंट हुआ था जिसमें बहुत टीम्स खेली थी, लगभग 20 टीम्स थी, आई थिंक 18 टीम्स थी। तो उनके जो बेस्ट प्लेयर्स रहे हैं उनको इस टी ट्वेंटी टूर्नामेंट में रखा गया है। तो हर एक डोमेस्टिक प्लेयर का भी ना आपको रिसेंट फॉर्म अच्छा ही दिखेगा, बिकॉज सब चुन के आए हुए हैं। अब मान लो उन 20, समझ लो कि इंडिया का ही कोई टूर्नामेंट है जिसमें 20 टीम है, उसमें से अगर हमें ढूंढ कर 4 टीम बनानी है तो आप समझ सकते हो उन 20 टीम के टॉप परफॉर्मर्स आ जाएंगे। वैसा ही कुछ आप समझ सकते हो यहाँ पे हुआ है। पी थरंगा रिसेंट में zero plus three wicket, one plus one wicket, बारह रन प्लस जीरो विकेट, छियालीस रन प्लस दो विकेट, पैंतालीस रन प्लस दो विकेट, ये सभी ओडीटी के स्टैट्स हैं, ये गौर करना, ठीक है, वनडे डोमेस्टिक के। अब देखोगे कमिल मिश्रा रिसेंट में 113 रन, 46 रन, 107, 20, 9, 40 और 102 नबाद। एच लियानगे 45, 0, 92, 25 not out and 52 not out. Milinda Siriwardene मेरे को अच्छे लगते हैं, आप इनको डिफरेंशियल ट्राई करना। 18, 34 नबाद, 112, 59, 25, 2 और 0। कमिंदु मेंडिस 102 प्लस 2 विकेट, 67 प्लस 0 विकेट, 23।
बारह प्लस दो विकेट, नौ प्लस जीरो विकेट। इनकी एक प्रॉब्लम है, कर ये सब कुछ सकते हैं लेकिन उसके लिए इनको मौका मिलना चाहिए। बहुत मैचेस में इनको बॉलिंग ही नहीं देते और बहुत मैच में इनको नीचे भेज देते हैं बल्लेबाजी के लिए। जस्ट वन प्रॉब्लम है इनका। अशान प्रिय, वैसे ये फ्यूचर स्टार है, मुझे लगता है कि ये आपको श्रीलंका की टीम में आते दिखने ही हैं अगले वर्ल्ड कप ओडीआई से पहले पहले। Ashan Priyanjan 57 plus one wicket, zero wicket, बत्तीस प्लस एक विकेट, अठारह प्लस एक विकेट, नौ प्लस दो विकेट। ये आपको क्या दिखा रहा है? रिसेंट में बॉलिंग कर रहे हैं, प्लस अच्छे बल्लेबाज भी हैं। कृष्ण यहाँ पे है, कृष्ण अर्चिगे संजुला विकेट कीपर हैं, तैंतीस चौदह सतहत्तर थर्टी वन, ये इनकी लास्ट चार इनिंग्स रही हैं। ईशान जयरत्ने का फॉर्म देखना, thirteen plus three wicket, five wicket, two wicket, यहाँ पे चार विकेट, यहाँ पे एक विकेट, अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, तभी तो सिलेक्ट हुए थे श्रीलंका के लिए। एम उदावटे three eight eighty nine sixty five एक सौ सोलह, यानी तीन मैच में गजब फॉर्म, लेकिन आखिरी दो मैचेस में थोड़ा सा खराब। उसके पहले देखोगे तो अच्छा फॉर्म है, sixty three twenty four sixty eight thirty eight, ठीक है। इसी सब के बेसिस पे डिफरेंशियल प्लेयर्स निकल के कौन आ रहे हैं? ईशान जयरत्ने, कमिंदु मेंडिस, मिलिंदा श्रीवर्धना, शम्मू अशान, ठीक है, शम्मी नहीं है, शम्मी कपूर की याद आ गई मुझे इससे, शम्मी अशान नहीं है, शम्मू अशान है, ठीक है। और यहाँ पे उसके अलावा है पीथरंगा। दोस्तों मैं अपना काम टीम देने से ज़्यादा ये समझता हूँ कि मेरा काम है आपके लिए सिलेक्शन आसान करना। उम्मीद करता हूँ वो करने में मैं कामयाब रहा था, अगर वो मैंने कर दिया तो मेरा गोल होता है अकॉम्प्लिश। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे मेरी क्या टीम होने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको पांच प्लेयर मिल जाएंगे, जिसमें विनोद भनुका और लहीरू उदारा, जिनका टॉप टू सिलेक्शन है वही मेरे हिसाब से बेस्ट है। के मिश्रा का डोमेस्टिक रिकॉर्ड जरूर अच्छा है, बाकी मुझे कोई खास रिकॉर्ड लगा नहीं है। मैं सेफ जा रहा हूँ विनोद भनुका को, जो श्रीलंका के लिए रिसेंटली आपने ओपनिंग करते देखे थे भारत के सामने, उन्हीं को पिक करके। बल्लेबाजी सेक्शन में यहाँ पे चरित असलंका खेलने नहीं वाले, इसलिए मैंने नहीं लिया। बाकी मैं हर बार आपको बताता हूँ रिचमंड कॉलेज गॉल के प्लेयर हैं, उसी के जहाँ के कमिंदु मेंडिस भी हैं, इन्हीं के भाई भी हैं कमिंदु मेंडिस के, आपको इस सीरीज़ में नहीं खेलते दिख रहे, वो भी बहुत अच्छे हैं, वो भी रिचमंड कॉलेज के ही हैं। यहाँ से श्रीलंका के बहुत नामी खामी खिलाड़ी निकले हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करूँ तो बनुका राजापाक्सा इंजरी कंसर्न है, फिफ्टी फिफ्टी अगर खेलते हैं तो हमें लेने ही हैं, बट वही बात है, इनका खेलना ही फिफ्टी फिफ्टी है। लाइनअप अगर नहीं आता तो उस केस में मैं रिस्क नहीं लूँगा इन पे, मैं इनको ना लेकर चलूँगा। फिर मैं कमिंदु मेंडिस को लेता हूँ जो मेरे फर्स्ट खिलाड़ी रहेंगे। ग्रैंड लीग की मैं आपको कैप्टनसी की भी बता दूँ, अच्छी ऑप्शन है। अगर मेरे को कोई दिल से खिलाड़ी आपको बताना है ना कैप्टनसी करने के लिए, जैसे कई बार क्या होता है हम ज़्यादा सोचते नहीं है, एक प्लेयर होता है जिसको मैं कैप्टन करने का मन होता है बस, तो वो मन करने वाले प्लेयर मेरे कमिंदु मेंडिस हैं, ठीक है। पी निसंका है, ये भी अच्छे प्लेयर हैं, टैलेंटेड हैं और टेक्निकली साउंड हैं। बेसिकली यहाँ पे जब आप बल्लेबाजी सिलेक्शन में आओगे, इनको हाई लोग सेलेक्ट करेंगे, आप थोड़ा सा रिस्क लेकर ड्रॉप कर सकते हो। मिलिंदा श्रीवर्धना एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, रन्स भी करते हैं और थोड़ी बहुत स्पिन भी। एम उदावटे मेजरली बैट्समैन है, ये भी अच्छी खासी बल्लेबाजी कर लेते हैं। शमू अशान थोड़ी ऑफ स्पिन डाल लेते हैं, रन्स करते हैं, क्रॉस पुल मोस्ट लाइकली आपको ओपनिंग देंगे, ठीक है। और कोई मेरे हिसाब से खेलेगा नहीं इनमें से, तो इन्हीं पांच में से आपको कोई दो सिलेक्ट करने हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा दो ही सिलेक्ट करें ताकि हम ऑलराउंडर पे मैक्सिमाइज करें। फॉर द टाइमिंग मैंने पी निसंका को लिया है और यहाँ से मैंने लिया है एम उदावटे। मैं यहाँ पे हो सकता है मिलिंदा श्रीवर्धना को भी लूँ। इनफैक्ट अभी क्या करते हैं, श्रीवर्धना को ही ले लेते हैं। बेसिकली इनका फिफ्टी वन फोर्टी नाइन कॉल है, ज़्यादा फर्क है नहीं है दोनों में। श्रीवर्धना पास थोड़ा सा चांसेस है कि बॉलिंग कर जाएं, उदावटा प्रोफेशनल बैट्समैन है, बॉलिंग नहीं करते।
तीन ही विकेट है उनकी नब्बे मैचेस के करीब, समझ सकते हो। शमू हसन करते हैं बॉलिंग, बट वही बात है, मैं दूसरे बैट्समैन साथ जाना चाहता हूँ। ऑलराउंडर्स में मैं आपको सजेस्ट करूंगा चार खिलाड़ी ज़रूर चुनिए, जहां पास मौका है पांच भी चुन सकते हो, लेकिन यहाँ पे हम चार ही चुन सकते हैं। पहली चॉइस मेरी रहेगी दसुन शनाका। दसुन शनाका बहुत डस रहे हैं आजकल, विकेट भी ले रहे हैं, रन भी कर रहे हैं, इनको मैंने ज़रूर टीम में लेके चलना है। आपको काफ़ी अच्छे श्रीलंका के ऑलराउंडर मिल रहे हैं, इनको ना आप इग्नोर करें, ज़रूर लें टीम में। रमेश मेंडिस अगेन श्रीलंका के ऑलराउंडर हैं, थोड़ी बहुत स्पिन करते हैं, रन करते हैं, इनको भी मैंने लिया है। फिर यहाँ पे मैंने लिया यहाँ पे अशान प्रियंजन को, ये भी बहुत अच्छे प्लेयर है, रन ये आपको पूरे दे सकते हैं। आपको रिसेंट में इन्होंने बॉलिंग भी दी है, ये इसका रीज़न है लेने का। दोस्तों कुछ खिलाड़ियों में जिनमें मुझे कंफ्यूजन है, एक नाम आता है चतुरंगा डी सिल्वा, जो कि एक सेफ सिलेक्शन पिक है, ये भी अच्छे प्लेयर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स करते हैं, लेफ्ट हैंड बल्लेबाजी करते हैं, तो इनको ले सकते हैं। या ईशान जयरत्ने जो हमारे डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं। ईशान जयरत्ने का ऑलरेडी बता चुका हूँ, recent form is very good. अब कंफ्यूजन ये है किसको लिया जाए मेरे दोस्त, जो श्रीलंका के लिए खेल चुके हैं सी डिसिल्वा, या ईशान जयरत्ने जो नेक्स्ट प्रोस्पेक्ट हैं खेलने को, ये बहुत अच्छी चॉइस है। लेकिन इन सब में लोग कंफ्यूज रहेंगे, लोग कंफ्यूज कहाँ नहीं रहेंगे, पी थिरंगा पे कोई देखेगा ही नहीं इनको। लेकिन पी थिरंगा का हमने रिसेंट फॉर्म देखा था, विकेट्स भी निकालते हैं, बाईस का एवरेज भी है, तो ये आपके लिए दो परसेंट वाला एक डिफरेंशियल प्लेयर बन जाता है। एस लक्षण को के धनुष्का को इग्नोर करिए, लेकिन पी थिरंगा को याद रखिए, ठीक है। पी थिरंगा को आप ट्राई कर सकते हो। अब यहाँ पे फाइनल चॉइस आप जिसको करना चाहो कर सकते हो, मुझे नहीं लगता क्रेडिट की कोई खास प्रॉब्लम आएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे आपको जिसको लेना है आप ले सकते हो। आ, अभी के लिए हम ईशान जयरत्ने को लेते हैं, दिल की सुन लेते हैं, सिलेक्शन की नहीं। हालांकि सी डिसिल्वा भी अच्छे प्लेयर मैं बता चुका हूँ आपको। दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पे देखो ऑप्शंस में आप पास लसित अम्बुलदेनिया को तो टाटा बाय बाय हो गया, खेलेंगे नहीं। गुनासेकरा का रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन इन सब पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। लहीरू गुमाके भी बाहर हो गए हैं, डैनियल खेल सकते हैं, पथिराना मधुशान खेल सकते हैं, मधुशान एक अच्छे फास्ट बॉलर हैं। बाकी मैं जो आपको सजेस्ट करूँगा ना, इन टॉप फोर में आपको कोई तीन पिक कर लेने हैं। अब कौन से तीन करोगे वो आपके ऊपर है। मैं आपको संदाकन ज़रूर कहूँगा पिक करने को, नुवान प्रदीप ज़रूर कहूँगा पिक करने को। ये दोनों अच्छे प्लेयर हैं, श्रीलंका के लिए रेगुलर इंटरनेशनल खेलते हैं। इनफैक्ट चारों ही खेल चुके हैं, कुमारा और विश्व फर्नांडो टेस्ट मैचेस में भी खेल चुके हैं। अब यहाँ किसको पिक करोगे ये आपके ऊपर है, बिकॉज लेफ्ट आर्मर हैं यहाँ पे फर्नांडो पक्का खेलेंगे, लहीरू कुमारा का थोड़ा सा डाइसी है खेलना, यानी थोड़ा मुश्किल भी है। फिफ्टी फिफ्टी में फिफ्टी फिफ्टी तो नहीं, सेवेंटी परसेंट खेलेंगे, बट मुझे ना थोड़ा शक है कि ना खेलें तो। अगर लाइनअप नहीं आती तो सेफली आप विश्वा फर्नांडो को पिक करना। अभी के लिए मैं लहीरू कुमारा को लेके गया हूँ जो कि जेन्युइन डेथ बॉलर हैं। टीम का प्रीव्यू ये बनता है मेरी दोस्तों। इसमें हम क्या चेंज कर सकते हैं, इसमें हम एक बैट्समैन को चेंज कर सकते हैं, ठीक है, इसमें हम एक ऑलराउंडर को चेंज कर सकते हैं और इसमें हम एक बॉलर को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलेंगे मेरी टीम में और यहीं पर सारी गेम बैठेगी। अब ये जो प्लेयर्स मैंने सर्कल मार्क किए हैं इनको रोटेट करो, आपकी ग्रैंड लीग लगने का अच्छा चांस है और मैं सजेस्ट करूँगा ये मैच में ग्रैंड लीग खेलना ही बेहतर है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के जरिए से मैं आपको सब समझा पाया। अब हम करते हैं कप्तानी वाइस कप्तानी की बात। कप्तानी मैंने अपनी दी है श्रीलंका के कैप्टन दसुन शनाका को, very important player. Vice captaincy मैं काफ़ी सोच रहा था क्या अशान प्रियंजन को दी जाए या फिर यहाँ पे कमिंदु मेंडिस को। ये दोनों ही प्लेयर बहुत अच्छे हैं, आप जिसको चाहें दे सकते हैं। मैंने फॉर द टाइमिंग क्या किया, कैप्टनसी दसुन शनाका।
Vice captaincy Kamindu Mendis. Safe थोड़ा सा रहेगा प्रियंजन, वैसे तो इनका सिलेक्शन कम ही है बट।